हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Jab Dua karte waqt tumhari Aankho se Aansu aane lage तो समझ जाना तुम्हारी दुआ बारगाह इलाही में कबूल हो चुकी है। दुआ में आंसू भी रब की नेमत होते हैं, वो कबूलियत की नेमत देने पर कादिर है। जब तुम अपने हक़ में मुआजिज़े होते हुए देखोगे। दुआओं का कोई रंग नहीं होता, मगर जब कबूल होती है तो दुनिया ही रंगीन हो जाती है। दुआओं का कोई रंग नहीं होता, मगर जब रंग लाती हैं तो ज़िंदगी में भी रंग भर जाते हैं। तुम अपनी दुआओं पर यकीन रखो, अल्लाह रास्ते बना रहा है, लोगों की साजिशें नाकाम कर रहा है। जल्द ही तुम उसकी तौफीक से अपनी मंजिल पालोगे। अल्लाह जानता है तुम्हारे दिल की ख्वाहिश, वो सुन रहा है तुम्हारी सारी दुआएं। तुम यकीन मत छोड़ना, वो ज़रूर अता करेगा। दुआ उस चीज़ को भी तुम तक ले आएगी जो तुम्हारे नसीब का हिस्सा ना हो। हमारी ख्वाहिशात तो बहुत छोटी हैं, उस रब्बुल आलमीन की ज़ात तो बहुत बड़ी है। तो क्यों नहीं होगा कुन, वो ऐसा अता करेगा कि तुम अल्हम्दुलिल्लाह कह दोगे। जिन हाथों को तुम दुआओं में उठाते हो ना, उन हाथों में बहुत जल्द वो सब कुछ होगा जिसके लिए तुम शिद्दत से दुआ कर रहे हो। अल्लाह की तवज्जो तो मुसलसल तुम्हारी तरफ हो। तुम तौबा करो तो सही, तुम अपनी चाहत मांगो तो सही, ना मिलने के खौफ को दिल से निकाल दो। वो रब्बुल आलमीन तुम्हें ऐसा अता करेगा कि तुम देखते रह जाओगे। सब्र का दामन ना छोड़ना, तुम्हारी दुआएं बहुत जल्द कबूल होने वाली हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन रमज़ान के इस मुबारक महीने की बरकत से हम सब की सारी परेशानियां दूर अता फरमा, ज़िंदगी खुशियों से भर दे, हर बीमार को शिफा अता फरमा, सबके दिलों में मोहब्बत भर दे, सबकी परेशानियां दूर करके सबकी मुश्किलों को आसान कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआओं में अपनी बहन को शामिल रखना। अल्लाह हाफिज़।